नमस्कार एंड वेलकम। जैसे हम कुछ दिनों से न्यूज़ बाउंड जो स्टॉक्स हैं उनको कवर कर रहे हैं, तो आज फिर हम एक बहुत अच्छा स्टॉक आपके लिए लेकर आए हैं। तो देखते हैं स्टॉक पे क्या हो रहा है। अ, मैं आपको दिखा दूं, सबसे पहले मैं आपको एक बहुत ही शानदार पैटर्न दिखा देता हूं। जी, इसको देख के डरिएगा मत, ये कॉफिन जैसी शेप है <laughs> लेकिन इसको डायमंड पैटर्न भी बोलते हैं। बड़े अच्छे इसके जो आउटकम्स हैं वो बहुत अच्छे होते हैं, तो उसके बारे में बात करेंगे। तो फिर से एक बार सारी चीजें फिर से देखते हैं, शुरुआत करते हैं अपनी। जी, फाइव सर्कल प्राइवेट लिमिटेड की इस एनालिसिस, वीडियो एनालिसिस पे आपका स्वागत है। आज हम बात करने वाले हैं HFCL करके एक कंपनी है, उसके स्टॉक के बारे में। न्यूज में क्यों है स्टॉक वो मैं बताता हूं आपको। न्यूज में होने का रीजन है कि कंपनी को मध्य प्रदेश सरकार की तरफ से, मध्य प्रदेश गवर्नमेंट की तरफ से एक हजार करोड़ का एक कॉन्ट्रैक्ट मिला है। एक्चुअली कंपनी का पहले मैं बिजनेस बता दूं। कंपनी uh, काम करती है ड्रिलिंग का, ड्रिलिंग का आपकी ऑप्टिकल फाइबर जो केबल्स होती हैं उनको लेइंग करने का, उनको बिछाने का, उनका नेटवर्क बनाने का। तो ड्रिलिंग इसमें इन्वॉल्व है। तो ये लोग जो मध्य प्रदेश गवर्नमेंट का वाटर क्या कहते हैं, पानी की सप्लाई का जो एक प्रोजेक्ट है किसी पर्टिकुलर एरिया में, एक पर्टिकुलर डिस्ट्रिक्ट में, उसको शुरू करने वाली है। तो एक और कंपनी के साथ मिलके, तो काफी बड़ा प्रो, प्रोजेक्ट है। चौबीस महीने का टाइम है इस प्रोजेक्ट का, तीन महीने का ट्रायल रन है। तो उम्मीद है कि काफी अच्छा होगा। इसका क्या रिएक्शन क्या आया कि स्टॉक एक दिन में छह परसेंट ऊपर ही खुला, साढ़े छह परसेंट ऊपर, लेकिन उसके बाद में नीचे भी आ गया। अच्छा, अब न्यूज बाउंड स्टॉक है, लोगों को दिखता है कि छह परसेंट और अब यहाँ से तो भागेगा ही भागेगा, वो सब चीजें। तो उसके बारे में बात कर लेते हैं कि क्या दिख रहा है क्या नहीं दिख रहा है। तो शुरू करते हैं अपना, जैसे हम करते हैं थोड़ा सा बड़े टाइम के हिसाब से। ये एक सपोर्ट दिख रहा है, बहुत सिंपल सीधा सीधा, कोई किसी को शक नहीं होना चाहिए इस पे, ठीक है। तीन बार ये सपोर्ट बनाया, लॉन्ग टर्म सपोर्ट है हमारा। वीकली चार्ट पे मैं आपको दिखा रहा हूँ, सब कुछ लॉग पे ही होगा आज। उसके बाद में एक ये लो ऑफ पोलैरिटी जोन है हमारा, one two three four five six seven eight nine, बहुत अच्छी तरह रीटेस्ट हो चुका है, सब कुछ ठीक है। तो ये लो पोलैरिटी जोन हमारा बिल्कुल परफेक्ट बन गया यहाँ पे, ठीक है। उसके बाद में ये एक चैनल मेजर ऐसा लग रहा था कि काम कर रहा था। अगर हम देखेंगे तो मिड जो जोन है वो भी यहाँ पे ये सपोर्ट लिया है, यहाँ पे कई बार रेजिस्टेंस लिया है, यहाँ पे फिर सपोर्ट, फिर यहाँ पे रेजिस्टेंस ऐसा, तो इस तरीके से। और इसको रीटेस्ट अगर हम करेंगे, इसकी आ, क्या कहते हैं लीगैलिटी को चेक करेंगे, तो आप देखेंगे कि यहाँ पे भी सपोर्ट की तरह काम किया है। इसको फर, फर्दर अगर मैं बाइफर्केट करूँ दो हिस्सों में, तो चैनल हमारा ठीक है। तो ऐसा लग रहा है कि ये एक वैलिड सपोर्ट है, ये वाला, ये जो दो सपोर्ट थे ये चैनल से भी और लॉ पोलैरिटी से भी दिखता है, और यहाँ से ऊपर जाना चाहिए। अब यहाँ से सीधा सीधा ऊपर जाएगा, नीचे आएगा, वो सब देखते हैं। और एक्चुअली बहुत ही अच्छी वीडियो होने वाली है एजुकेशन के हिसाब से कि ये आपको सोचना चाहिए कि न्यूज़ का मतलब क्या होता है, न्यूज़ से क्या हो सकता है, कहीं आप नए किसी जाल में तो नहीं फंसने जा रहे हो, क्योंकि अ, मैंने भी कई साल पैसा ग- गंवाया है सिर्फ न्यूज़ के ऊपर बात करके, न्यूज़ के ऊपर ट्रेड लेके। <laughs> तो अभी देखते हैं कि इसमें और क्या दिख रहा है। थोड़ा सा बड़ा कर लेंगे, डेली टाइम फ्रेम पे चले जाएँगे। जी, मैं अब यहाँ से आपको दिखाता हूँ। ये देखिए, परफेक्ट, ये कॉफिन जैसी शेप बन गई है, लेकिन कॉफिन नहीं है। इसको हम डायमंड पैटर्न बोल सकते हैं, डायमंड पैटर्न है। डायमंड पैटर्न के अच्छे खासे जो है टारगेट्स होते हैं। यहाँ से ऐसा दिख रहा है कि ये इतना बड़ा टारगेट है इसका, जाना चाहिए इसको 160, अभी है 74 रुपीज पे। ठीक है, मैंने टारगेट बहुत अच्छा दिखा दिया, बहुत बड़ा, बहुत बढ़िया बात है। ठीक है, परसेंटेज वाइज मैं दिखा दूं आपको, सौ गुना मैं, मतलब सौ परसेंट, मतलब डबल मैं आपको करने की बात कर रहा हूँ। ठीक है, ये भी ठीक है। तो एक और चीज देख लेते हैं कि एक्चुअली में स्टॉक कितना चला है, ये भी देख लेते हैं। यहाँ पे आप देखेंगे 1100 गुना, 1100% दिखा रहा है, ग्यारह, ग्यारह गुना, सॉरी ग्यारह सौ नहीं, ग्यारह गुना स्टॉक दो तीन साल के अंदर 11 गुना चल गया है। तो इसका रेस्ट करना जरूरी था। तो आप देखेंगे थोड़ा सा प्राइस वाइज और ज्यादातर टाइम वाइज करेक्शन आया पिछले कितने दिनों से, अगस्त 21 से, सॉरी जुलाई 21 से, तो 22 23, 2 साल हो गए हैं इसको इसी तरीके से रेंज बाउंड होते हुए। तो रेंज बाउंड है, करेक्शन चल रहा है स्टॉक में, क्योंकि एकदम से अ, अप्रैल से, हाँ, एक सवा साल में 11 गुना रिटर्न दिए हैं स्टॉक ने, तो थमना जरूर, मतलब लाजमी था इसका। ठीक है, तो अभी क्या, अभी के हिसाब से अगर आप देखेंगे तो बिल्कुल ऐसा लग रहा है कि एकदम रेजिस्टेंस के पास है। मैं थोड़ा सा और जूम करके दिखाता हूँ। तो ये आज की कैंडल है, आज की कैंडल ऊपर गई थी, कहीं यहाँ कहीं खुला था स्टॉक और वहाँ से फिर पूरे दिन गिरा है स्टॉक। ठीक है, तो छह परसेंट, साढ़े छह परसेंट ऊपर खुल के गिरावट आई है। तो इसलिए कभी भी न्यूज बाउंड जो स्टॉक होता है, बिना सोचे समय समझे कभी भी आपको एंट्री नहीं करनी चाहिए। ठीक है, अब कहाँ पे एंट्री करनी चाहिए ये क्वेश्चन उठता है, उसकी बात कर लेते हैं। देखिए, आप देखेंगे तो एक जी, बड़ा सीधा सा एक मैं आपको बता देता हूँ, ये एक लेवल निकल के आ रहा है। देखिए जाने को ये यहाँ से तोड़ के भी निकल सकता है, वो एक अलग बात है, पर हमें कभी भी ऊपर के प्राइस पे नहीं लेना है, क्योंकि हमारा रिस्क टू रिवॉर्ड जो हम बार बार बोलते हैं, रिस्क टू रिवॉर्ड फेवरेबल नहीं है यहाँ पे, क्योंकि यहाँ पे रिस्क ज्यादा रिवॉर्ड कम है। एक लेवल मेरा निकल के आता है, यहाँ पे मैं कहीं बाय करूँ sixty eight sixty nine rupees के आसपास, बहुत अच्छा लेवल है, ठीक है। ऐसा भी हो सकता है कि इसको भी तोड़ दे और नीचे हमारी ये जो इसके अंदर की डायमंड पैटर्न के अंदर की जो वेव काउंट्स है उसको पूरा करने के लिए जनरली इस तरह के पैटर्न्स में seven to nine wave counts होते हैं। तो अभी चल रहा है वन टू थ्री, मैं आपको बना के दिखाता हूँ, ऐसे नहीं, ऐसे बात बनेगी नहीं जी। One two three four five six seven, ठीक है जी। तो या तो हम यहाँ पे खरीदें, और अगर मेरे पास जैसे हम ट्रेड मैनेजमेंट की बात करते हैं कि सौ रुपये हैं तो बीस या तीस रुपए का मैं यहाँ पे खरीदूं और यहाँ आता है तो बल्ले बल्ले है मेरी तरफ से। मतलब मैं तो ये चाहूँगा कि मैं यहाँ पे अपना सारा जो मैंने इस पर्टिकुलर स्टॉक के लिए पैसा एक बचा के रखा है तो वो पूरा का पूरा मैं यहाँ पे डिप्लॉय कर दूंगा, और यहाँ से जो मेरे ऊपर जाने के चांसेस है वो बहुत अच्छे हो जाते हैं। फर्स्ट तो ये इसको क्रॉस करेगा, अगर इसको भी क्रॉस कर जाता है तो फिर मेरे ऊपर के जो लेवल्स हैं वो आएंगे। तो मैं इस पर्टिकुलर स्टॉक में कोई स्टॉप लॉस की बात नहीं करना चाहता, क्योंकि मेरे को ये काफी अच्छा स्ट्रॉन्ग सपोर्ट दिख रहा है, क्योंकि मैंने आपको अगर याद हो तो मैंने ये एक लो पोलैरिटी जोन भी दिखाया था आपको, ये वाला आप देख रहे हैं कितने सालों से आ रहा है ये, मेरे को वीकली में जाना पड़ेगा, डेली में दिखा ही नहीं पाऊंगा मैं आपको। आप देख रहे हैं, अब मैं जूम करके दिखाता हूं और डेली में दिखा देता हूं जी। एग्जैक्टली यहाँ पे ये कोइंसाइड कर रहा है इन सब चीजों के साथ में। तो दो हमारे लेवल आते हैं, first is around 68 to 69 and the second one is around 58 to 59। तो यहाँ पे हमें एक्चुअली इसमें एंटर करना चाहिए और नीचे के लेवल आते हैं मतलब 58 59 वाले तो बिल्कुल 100% करना चाहिए और काफी अच्छा दिख रहा है। आप इस वीडियो को ट्रेडिंग की हिसाब से ना देखें, इसको एजुकेशन के हिसाब से देखें कि आपको ये लग रहा होता है कि न्यूज आई है तो स्टॉक कहीं भी जा सकता है, कुछ भी हो सकता है। आपको ये भी देखना चाहिए कि मेजर रेजिस्टेंस के पास है। आप ये देखिए ना, पीछे दो साल से ये रेजिस्टेंस, डेढ़ दो साल से ये रेजिस्टेंस फॉलो हो रहा है, एक दो तीन, तीन बार यहाँ पे फॉलो हुआ है। तो वो एक रिस्क है इसमें इन्वॉल्व। आप ये सोचे कि सब कुछ अच्छा है, एक हज़ार करोड़ मिल गए, बाकी चीजें भी आपको देखनी पड़ेगी कि कंपनी में क्या चल रहा है। हमें बाहर से तो पता नहीं चलता कि कंपनी के अंदर इंटरनली क्या चल रहा है, पर चार्ट हमें काफी हेल्प कर सकते हैं। देखिए मैं बिल्कुल ये नहीं कह रहा कि यहाँ से सीधा ऊपर नहीं जा सकता, जा सकता है, लेकिन मेरे लिए बेस्ट बाइंग जो है नीचे है, या फिर मैं इस रैली का कुछ हिस्सा बनना चाहता हूँ तो मैं बीस पच्चीस परसेंट यहाँ खरीद सकता हूँ, रेस्ट में यहाँ पे खरीद सकता हूँ अगर यहाँ पे आता है तो। तो ये छोटा सा एनालिसिस था, आपको कैसा लगा तो प्लीज कमेंट सेक्शन में कमेंट करके जरूर बताएं, और अच्छा लगा तो प्लीज लाइक करें, और आपका कोई और क्वेश्चन हो तो वो भी पूछें, कोशिश करेंगे आपके सारे सवालों के जवाब देने की। और बस एक छोटा सा डिस्क्लोजर कि हम सेबी रजिस्टर्ड एनालिस्ट नहीं है, तो कोई भी ट्रेड रिलेटेड फैसला लेने से पहले अपने फाइनेंशियल एडवाइजर से जरूर सलाह लें। Thank you, bye bye.